दोस्तों सबसे पहले एक ज़रूरी बात, आप अगर मेरी कोई पुरानी वीडियोस देखते हैं और उनमें से कोई साइकिल आप ऑनलाइन purchase करना चाहते हैं तो उसकी लिंक आपको उसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। हाँ तो कैसे हो दोस्तों, उम्मीद है ठीक होंगे। दोस्तों आज का वीडियो का टॉपिक है 21 gear cycle में gear kaise use करते हैं और साथ ही आपके गियर से जुड़े कुछ डाउट्स क्लियर करने वाला हूँ पर आखिर में। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो में अगर कुछ भी अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नोटिफिकेशन बेल को ध्यान से दबा दीजिए। आज जिस साइकिल में हम gear kaise use करते हैं ये देखने वाले हैं, उस साइकिल का नाम है हीरो हाउलर, जिसमें आपको माइक्रोशिफ्ट के गियर इक्विपमेंट्स मिलते हैं। हीरो हाउलर साइकिल पर मैंने पहले वीडियो बना रखी है, आप अगर इस साइकिल के बारे में और जानकारी चाहते हैं तो इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए अब गियर्स के बारे में बात करते हैं। तो माइक्रोशिफ्ट में अलग क्या है, तो इसमें आपको thumb shifter मिलते हैं। हैंडल बार की लेफ्ट साइड की तरफ है फ्रंट शिफ्टर जो कि क्रैंक सेट के लिए होते हैं 1 2 3, और हैंडल बार की राइट साइड की तरफ है रियर शिफ्टर जो कि 7 फ्रीव्हील के लिए होते हैं। शिमानो इक्विपमेंट्स में आपको फिंगर शिफ्टर और thumb shifter मिलते हैं। ऊपर की तरफ फिंगर शिफ्टर है और नीचे की तरफ thumb shifter, पर यहाँ पर आपको दोनों ही शिफ्टर thumb shifter मिलते हैं। आपके साइकिल में अगर शिमानो के गियर इक्विपमेंट्स है और आपको यूज़ करना नहीं आता तो आप मेरी ये वीडियो देख सकते हैं, इसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। माइक्रोशिफ्ट thumb shifter का एक और फ़ायदा होता है कि शिमानो में ब्रेक लीवर और शिफ्टर इनबिल्ट होते हैं। यहाँ पर ब्रेक लीवर और शिफ्टर अलग अलग है। अगर फ्यूचर में ब्रेक लीवर कभी ख़राब हो जाते हैं तो सिर्फ आपको ब्रेक लीवर चेंज करना है, ना कि पूरा सेट। तो सबसे पहले आपका गियर इक्विपमेंट्स के बारे में जानना ज़रूरी है। यह है thumb shifter जिसके बारे में मैंने आपको पहले ही बताया है। यह है रियर डिरेलर जिससे चेन को अप और डाउन कर सकते हैं। यह है 7 फ्रीव्हील्स, सबसे बड़ा है फर्स्ट, फिर सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स्थ और सबसे छोटा है 7। यह है फ्रंट डिरेलर और यह है 3 क्रैंक। सबसे छोटा है फर्स्ट, फिर सेकंड और सबसे बड़ा है थर्ड, और यह है चेन। तो चलिए गियर्स के बारे में जानते हैं। फ्रंट में 3 क्रैंक सेट है और रियर में 7 फ्रीव्हील और इनके कॉम्बिनेशन से 21 gear बनते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं gear kaise use करते हैं और शुरुआत करते हैं शिफ्टर से। हैंडल बार की लेफ्ट साइड में है फ्रंट शिफ्टर जो कि क्रैंक सेट के लिए होते हैं 1 2 3। जब आप बिग शिफ्टर को प्रेस करते हैं तो चेन बिग क्रैंक की तरफ शिफ्ट हो जाती है और जब आप स्मॉल शिफ्टर को प्रेस करते हैं तो चेन स्मॉल क्रैंक की तरफ शिफ्ट हो जाती है। अब हैंडल बार के राइट साइड में भी रियर शिफ्टर है जो कि फ्रीव्हील के लिए होते हैं। यहाँ पर डिस्प्ले में 1 to 7 दिख रहा होगा और यहाँ पर भी 2 thumb shifter हैं, ऊपर की तरफ है स्मॉल शिफ्टर और नीचे की तरफ है बिग शिफ्टर। अब यहाँ भी ध्यान से देखिए, जब आप स्मॉल शिफ्टर को प्रेस करते हैं तो चेन स्मॉल फ्रीव्हील की तरफ शिफ्ट हो जाती है और जब आप बिग शिफ्टर को प्रेस करते हैं तो चेन बिग फ्रीव्हील की तरफ शिफ्ट हो जाती है।
तो चलिए अब बात करते हैं gear kaise use करते हैं। आप अगर फ्लैट रोड पर साइकिलिंग कर रहे हैं जहां पर ज़्यादा ट्रैफिक ना हो और आप साइकिल को स्पीड से चलाना चाहते हैं तो इस कंडीशन में चेन को थर्ड नंबर क्रैंक पर मतलब सबसे बड़े क्रैंक पर, रियर में सबसे छोटे फ्रीव्हील पर मतलब सिक्स्थ या सेवन फ्रीव्हील पर आप चेन को शिफ्ट कर सकते हैं। इस पोजीशन में पैडलिंग थोड़ी हार्ड हो जाती है और आपके एफर्ट्स भी लगते हैं, लेकिन आपकी साइकिल की स्पीड काफ़ी अच्छी हो जाती है। वहीं पर अगर आप फ्लाईओवर या पहाड़ पर क्लाइंब कर रहे हो तो ऐसी कंडीशन में इसके ऑपोजिट फ्रंट में सबसे छोटे क्रैंक पर मतलब फर्स्ट नंबर क्रैंक पर और रियर में फर्स्ट या सेकंड फ्रीव्हील पर आपको चेन को शिफ्ट करना है। अब यहाँ पर क्या होगा, साइकिल की स्पीड तो ज़्यादा नहीं होगी और आपके एफर्ट्स भी कम लगेंगे, पर आप आसानी से फ्लाईओवर या पहाड़ क्लाइंब कर सकते हैं। इसलिए सिंगल स्पीड साइकिल के मुकाबले gear cycle का सबसे ज़्यादा फ़ायदा यहाँ पर होता है। जब आप सिटी में साइकिल राइडिंग कर रहे हैं जहाँ पर आपको नॉर्मल स्पीड रखनी है तो ऐसी कंडीशन में सेकंड नंबर क्रैंक मतलब मीडियम क्रैंक पर और रियर में थर्ड, फोर्थ या फिफ्थ नंबर फ्रीव्हील पर चेन को शिफ्ट कर सकते हैं, जिससे आप साइकिल को नॉर्मल स्पीड में चला सकते हैं। अब बात करते हैं gear cycle के साथ आने वाले कुछ रूल्स के बारे में जिसे आपको फॉलो करना है। साइकिल जब एक जगह पर खड़ी हो तो कुछ लोगों की आदत होती है कि शिफ्टर को प्रेस करते रहते हैं, तो ऐसा आपको बिल्कुल नहीं करना है। ऐसा करने से डिरेलर और केबल पर स्ट्रेस पड़ता है, जिससे फ्यूचर में गियर्स ख़राब हो सकते हैं, तो इसका ध्यान ज़रूर रखें।